ओ हलो बच्चा लोग वेल्कम टू लर्न विद बेबिसिटर तो आज हम क्या करने वाले हैं आज हम करने वाले हैं इंग्लिश एल्फाबेट की एक्टिविटी येस आपको आइडेंटिफाई करना है एल्फाबेट्स तो घंटी बजाओ और शुरू हो जाओ फाइंड लेटर बी इन लेटर्स में से बी साहें तो बेर आपको लेजाएगा बी के पास येस दिस इस लेटर बी बी पोर बैर फाइंड लेटर एक इन लेटर्स में से एक कॉल साहें तो आइंट आपको लेजाएगी एक के पास येस दिस इस ए ए ए फोर आंट Find the letter C In letters में से C कौन सा है? तो cat आपको ले जाएगी C के पास Yes, this is C C for cat Find the letter F In letters में से F कौन सा है? तो frog आपको लेकर जाएगा F के पास Yes, this is F F for frog Find the letter D In letters में से D कौन सा है? तो dog आपको लेकर जाएगा D के पास Yes, this is D D for dog Find the letter E E In letters में से E कौन सा है? तो आपको लेकर जाएगा E के पास Yes, this is E E for elephant Find the letter G G In letters में से G In letters में से G कौन सा है? तो गोट आपको लेकर जाएगी G के पास Yes, this is G G for goat Find the letter E Find the letter E In letters में से I कौन सा है? तो इकवाना आपको लेकर जाएगा E के पास Yes, this is I I bought iguana Find the letter H Find the letter H In letters में से H कौन सा है? तो होट सा आपको लेकर जाएगा E के पास Yes, this is H H H for horse Find the letter L In letters में से L In letters में से L कौन सा है? तो लाएग आपको लेकर जाएगा E के पास Yes, this is L Yes, this is L L for lion Find the letter J Find the letter J Find the letter K K In letters में से K कौन सा है? तो कैंगरू आपको लेकर जाएगा E के पास Yes, this is K K for kangaroo Thanks for watching बच्चालो I hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा Please like, share and subscribe कीजिए Bye-bye